हेलो फ्रेंड्स, फिर से स्वागत है एक नई वीडियो में। फ्रेंड्स, इस वीडियो के अंदर बात करने वाला हूँ किस तरीके से date and time को चेंज कर सकते हैं रेडमी के नाइन ए के डिवाइस में। और फ्रेंड्स, इस वीडियो के अंदर यही सब बात करने वाला हूँ। आपका भी ट्वेल्व आवर वाला टाइमिंग जो सेट हो रखा है तो उसको कैसे आप उसको सेट कर पाएंगे अच्छे से, मतलब उसको सेट कर पाएंगे। और फ्रेंड्स, अगर चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में घंटी का ऑप्शन आया तो उसे भी क्लिक कर दीजिएगा ताकि आपको लेटेस्ट वीडियो का अपडेट मिलता रहे। तो चलिए जानते हैं स्टेप बाय स्टेप कि किस तरीके से आप अपने फ़ोन में इस फीचर्स का इस्तेमाल कर पाएंगे, यानी कि इनेबल कर पाएंगे। तो आपको सेटिंग में जाना होगा। सेटिंग में जाने के बाद आपको क्या करना होगा, date and time यहाँ पे नहीं दिखेगा तो आपको एडिशनल सेटिंग पे क्लिक करना है। ये रहा एडिशनल सेटिंग और यहाँ पे थ्री डॉट दिखेगा तो इसी पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद ऊपर में आप देख सकते हैं फर्स्ट नंबर पे भी date and time का ऑप्शन दिख रहा है तो इस पर क्लिक कीजिए। और यहाँ पे ट्वेल्व आवर वाला ऑप्शन है, यहाँ पे इस पर ट्वेंटी फोर आवर वाला होगा तो इसको ट्वेल्व आवर वाले पे सेट कर सकते हैं। और सेट करने के बाद आपको यहाँ से आप ये automatically network provided date and time होगा, इसको ऑफ कर दीजिएगा। और यहाँ से अपना खुद का date and time set कर सकते हैं यहाँ से इजीली। और यहाँ पे timing date and time set कर सकते हैं, मंथ, और यहाँ पे ईयर सेट कर सकते हैं ऊपर नीचे करके, ठीक है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे एक ऑप्शन देखने को मिलता है time A M P M, यहाँ पे time set कर सकते हैं। वहाँ पे डेट था, ये time है और ये मिनट है और ये M P M, A M सुबह और पी एम शाम। तो जो भी हो रहा होगा उसको सेट करके ओके पे क्लिक कर दीजिए। या फिर आप क्या कर सकते हैं, एक ही क्लिक में बस इसको ऑन कर दीजिए, बाकी सबको ऑफ कर दीजिए यहाँ से। तो फ्रेंड्स, इसी प्रकार से आप अपने फ़ोन में इस time को सेट कर सकते हैं। तो गाइस, वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलते हैं ऐसे कोई इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार and good bye, take care.